हेलो दोस्तों बक्राइद के खुबसूरत मौके पर फर्स्ट कलेजी की ये बहुत ही मसितार जूसी कलेजी जरूर बनाए आपको बहुत जादा पसंद आएगी और अकर वीडियो पसंद आए तो सब्सक्राइब भी कर लीजे तो चलिए बनाना शुरू करते हैं कहोँ से पहले गलेजी को एक बॉल में ट्रांस्ट कर पर घडिया और यहाँ पर जो इसके उपर एक लेएर होती है पतला सा कलेजी पर होती है इसको हाथ की मदल से इस्तरीके से हमें क्लीन करना है इस से आपकी ऐऑगी, बहुत ही सौफ्ट बने गी आप बहुत ही जूसी सबस कर लेंगे यहाँ पर मैंने पानी में अच्छे से वाश कर लिया है आप देख सकते हैं कलेजी का जो कलर है वह बिल्कुल चेंज हो गया है अब हम इने मैरिनेट करेंगे, मैरिनेट करने के लिए सबसे पहले हम इसमें green chilli paste add करेंगे, ısरी मीज का paste, 1 tablespoon धनिया powder डालेंगे और 1 teaspoon हल्दी powder हम इसमें डालें हैं, इसमें डालेंगे yellow मेज powder, आप चाहें तो red chili powder भी add कर सकते हैं, ब्लैक पेपर पॉर्डर वन टीस्पून नमक अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग इसमें एड़ करेगा जीरा पॉर्डर वन टीस्पून इसमें डाल रहे हैं कश्मीरी रैट जिली पॉर्डर वन टेबल इस्पून गरम मसाला पॉर्डर वन टेबल इस्पून गरम मसाला थोड लेंगे वन टेबल स्पून अगर आप छोटी चम्मा से डाल रहे हैं तो दो चम्मा जिसमे आड़ कर दीजे और इन सब को अच्छी से मैरिनेट कर लीजे मैं इसमें लेमुकरास आड़ करूंगी हाफ लेमुकरास इसमें डालेंगे खुबसूरत कलर के लिए हम इसमें यलो फ कुछ खड़े मसाले डालेंगे तेजपता दालचीनी एक लाल मिच जीरा काले मिच और यहां पर मैंने जावित्री ले लिए जावित्री का एक छोटा सा में इसमें तुकड़ा डालना है इन खड़े मसालों को हम तेल गर्म होने के बाद तेल में अच्छे से डालेंगे यहां पर देखे हमारी प्याज 2-3 मिनिट में अच्छे से फ्राई हो चुकी है जो हमने कले जी को मैरिनेट करने के लिए रख दिया है बहुत ही जबदर्स कलर भी आ गया है और सारा फ्लेवर मसाले का कलेजी में आ गया है तो हम इस कलेजी को इसमें डालेंगे और अच्छ अच्छे से भून लेंगे ताकि जो मसाला है अच्छे से सूख जाए यहां पर देखे मसाला अच्छे से सूख गया है तो मैं इसमें थोड़ा सा पानी एट करूंगी तकरीबन वन टेबल स्पून मसाले को साफ करके हम इसमें डाल देंगे और कवर करके 10-15 मिनिट के लिए लो फ्लेब में पका लेंगे बीच बीच में चेक करते रहें और इस्टर भी कर लेंगे इन्हें चला लेंगे ताकि कलेजी नीचे से जले नहीं 15-20 मिनिट में हमारी कलेजी बनके तयार हो चुकी है बहुत जबरदस खुझबो आ रही है आप इस रेसिपी को ज़रूर ट्राय करिए आज कल बकरीद का सीजन भी है तो आप इस रेसिपी को ट्राय करिए सबको बहुत ज़्यादा पसंद आएगी और इस जूसी कलेजी को आप चपाती के साथ या फिन नान के साथ सर्फ करिए बहुत ही मज़िदार है अगर वीडियो अच्छा लगे मेरी रेसिपी पसंद आए तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब करें जादे सब्सक्राइब करें और इस तरीके से नए नई रेसिपी के साथ तब तक लिए बाइ